नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Dhiman Rajesh Dhiman Facebook page में। आइए आज की वीडियो में integration के इन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को सोल्व करना सीखते हैं।
पहला क्वेश्चन है one over third root of three x plus four. तो सबसे पहले हम जो डिनोमिनेटर में थर्ड रूट है इसकी पावर को हम न्यूमरेटर में ले जाएंगे और पावर कर देंगे माइनस वन ओवर थ्री।
तो इसको लिखेंगे हम इस तरह से थ्री एक्स प्लस फोर और पावर कर देंगे इसकी वन बाई थ्री, लेकिन पावर डिनोमिनेटर में है तो न्यूमरेटर में जाके माइनस होगा। और देखिए इसकी डिफ्रेंसिएशन मिलती है थ्री, तो हमें यहाँ पर थ्री ऐसे और ऐसे लिखना पड़ेगा। फिर हम फॉर्मूला यूज करेंगे एफ एक्स, इसकी integration, अगर पावर एन हो तो इसकी integration आती है एफ एक्स, जो भी पावर लिखी है वो पावर एक इंक्रीज कर देंगे और नई पावर से ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर भी वैसे ही है, थ्री एक्स प्लस फोर की जो डिफ्रेंसिएशन है वो थ्री है, मतलब ये थ्री यहाँ पर एडजस्ट हो गया इसके साथ, तो हमें आंसर मिलेगा ये थ्री बाहर आएगा वन बाई थ्री, फिर ये फॉर्मूला यूज होगा three x plus four power minus one by three plus one over minus three plus one plus c. Simplify करके हमें मिलेगा one by three three x plus four, power मिलेगी टू बाई थ्री और यहाँ भी टू बाई थ्री, तो थ्री थ्री कैंसिल हो जाएगा प्लस सी। अगर इस टाइप की integration हो जहां पर बेस कांस्टेंट हो ओवर पावर और पावर वेरिएबल हो तो उसकी वैल्यू आती है, जो फंक्शन है वो एज इट इज लिखना है और डिवाइड कर देना है लॉग ऑफ बेस जो लिखा है प्लस सी। जहां पर न्यूमरेटर की डिग्री और डिनोमिनेटर की डिग्री में एक का डिफरेंस हो, मतलब इसकी डिग्री टू है और इसकी थ्री है, तो इसको कैसे सोल्व करेंगे? यहाँ पर डिनोमिनेटर की डिफरेंशिएशन चेक करेंगे क्या वो न्यूमरेटर में तो नहीं मिल रही है। इसका मतलब ये है कि न्यूमरेटर में जो लिखा है उसको हम मल्टीप्लाई करेंगे, वो आएगा three x square plus nine x minus x minus three और डिनोमिनेटर एज इट इज। अब इसको कंबाइन करके लिखेंगे तो ये आएगा हमें अगले स्टेप में प्लस एट एक्स, ऐसे। अब इसकी डिफ्रेंशिएशन देखेंगे तो derivative of x cube plus four x square minus three x plus two, ये होगी three x square plus two four jar eight x minus three. और देखिए यहाँ पर three x square plus eight x minus three यही है। इसका मतलब क्या होगा, जब डिनोमिनेटर की डेरिवेटिव न्यूमिनेटर में मिले तो आंसर हमें integration का मिलता है log of denominator x cube plus four x square minus three x plus two plus c, और कांस्टेंट ऑफ integration सी है, यही इसका आंसर आएगा।
फ्रेंड्स, ये थे आज के तीन क्वेश्चन integration के ऊपर। मुझे पूरी उम्मीद है ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहा होगा। इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए आप हमारे फेसबुक पेज Dhiman Rajesh Dhiman को ज़रूर फॉलो करें। धन्यवाद।